आपका नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सुजुकी मोटर्स की तरफ से जो है कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है, जिसमें जो है FTC की वैकेंसी आई हुई है। तो जो है उसी से रिलेटेड ये पूरा वीडियो रहेगा। आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगी, सारी डिटेल इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो वीडियो आप जो है पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कहाँ जो है ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। जैसे आपको पता है कि इस चैनल पे जो है ITI से रिलेटेड, रेलवे अप्रेंटिसशिप से रिलेटेड हम सारी जानकारी देते हैं। तो एक बार जो है चैनल पे विजिट करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आगे बढ़ते हैं, आपको जो है पूरी डिटेल देते हैं सुजुकी मोटर्स के कैंपस प्लेसमेंट के बारे में। इसमें जो है सबसे पहले आपको बता देते हैं टेंथ पास में जो है आप टेंथ पास होने चाहिए, प्लस आपकी ITI पास होने चाहिए 50% मार्क से। एलिमेंट की बात करें तो 18 से आपकी जो है 24 एज होनी चाहिए एट जो है ज्वाइनिंग के दिन तक। आगे बात कर लेते हैं, ये जो है FTC की भर्ती रहेगी, जिसमें जो है 2017 से लेकर 2023 के कैंडिडेट, 2023 तक पास आउट कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। यानी कि जो है 2017 के कैंडिडेट, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 के कैंडिडेट जो है जो पास आउट कैंडिडेट हैं। वैसे तो सबकी जो 2023 में पास आउट है उनकी भी मार्कशीट वगैरह आ गई है और तो वो भी ज्वाइन कर सकती हैं। अब अप्रेंटिस की बात आती है तो अप्रेंटिस जो है केवल दो ही साल के कैंडिडेट के कर सकते हैं, यानी कि आप 2022 में पास आउट हैं या जो है 2023 में पास आउट हैं, तभी आप जो है एलिजिबल रहने वाले हैं अप्रेंटिस के लिए। आपको पता है कि ये जॉब लोकेशन आपकी सुजुकी मोटर्स गुजरात का जो प्लांट है वहाँ के लिए वैकेंसी निकल के आई है, तो जो है आप जो वहाँ पे जा सकते हैं। जैसे बात करें इसमें 1000 से प्लस वैकेंसी रहने वाली है। वैसे आप जाते हैं तो वहाँ आपका हो जाता है, आपका नॉर्मल टेस्ट वगैरह होता है, इंटरव्यू वगैरह होता है। ट्रेड की बात करें तो fitter, turner, welder, machinist, electrician, motor mechanic, diesel mechanic, tractor mechanic, tool and die maker, PPO और सीओई ऑटोमोबाइल पेंटर, ये जो है ट्रेड रहने वाले हैं आपकी। तो आपका इसमें ट्रेड है तो आप जा सकते हैं। सैलरी की बात करें तो आपकी 21,000 सैलरी रहेगी सीटीसी, जिसकी जो है बात करें तो सीटीसी का मतलब होता है कॉस्ट टू कंपनी। इसका ये मीन है कि एक एम्प्लॉय कंपनी को कितने रुपए का पड़ रहा है, तो जो है इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये का पड़ रहा है लगभग। के जो है आपकी इन हैंड सैलरी की बात करें तो आपकी इन हैंड सैलरी सोलह हज़ार तक आपके अकाउंट में आ जाएगी। आगे बात कर लेते हैं जो अप्रेंटिस करते हैं उनकी सैलरी जो है सोलह हज़ार नौ सौ रुपये रहने वाली है, तो आपकी इन हैंड इसमें अप्रेंटिस वाले कैंडिडेट के पंद्रह हज़ार पाँच सौ रहेगी, इन हैंड आपके अकाउंट में आएगी।
अब बात कर लेते हैं लोकेशन और उसके बाद डेट एंड टाइम जो कैंपस प्लेसमेंट की कहाँ पे लग रहा है। ये जो है Sadguru private ITI industrial area Buxar Bihar, Bihar के लिए ये लग रहा है। केवल जो है बिहार के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं, अदर किसी जो है स्टेट के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं रहेंगे। जो कैंडिडेट बिहार के हैं और बक्सर के आसपास ज़िले के हैं वही कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। आगे बात कर लेते हैं इस ये जो है 11 फरवरी 2024 को कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है, दिन संडे को, और उसके बाद जो है सुबह साढ़े नौ बजे आपको पहुंच जाना है इस कैंपस प्लेसमेंट में। आपको जो है बहुत दिनों में ये लग रहा होगा संडे, संडे को वैसे कैंपस प्लेसमेंट नहीं लगता है, लेकिन इस बार जो है संडे को लगाया जा रहा है। इसमें वैकेंसी भी बहुत से हैं, एक हज़ार से अधिक वैकेंसी भी रहने वाली है। इसमें जो है आपको डॉक्यूमेंट की बात करें तो टेंथ की मार्कशीट हो गई आपकी, ITI marksheet and certificate, आपके पास फ़ोटो, आपकी जो है दोनों डोज की वैक्सीन जो लगी हुई है उनकी आपके पास होना चाहिए, यानी कि सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये जो है कैंपस प्लेसमेंट बक्सर में लगाया जा रहा है, Sadguru private ITI industrial area Buxar Bihar में। आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। अब जो है बात कर लेते हैं whatsapp group हमारा जो है और उसके बाद Telegram है। Telegram में नॉर्मली आप जाते हैं, Saurabh ITI search करते हैं, S A U R A B H करके, और उसके बाद जो है आप ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करने में बिल्कुल फ्री रहेगा और उसका बेनिफिट ये होता है जैसे कि हम वीडियो वगैरह नहीं डाल पा रहे तो वहाँ आपको इन्फॉर्म करते रहते हैं कि यहाँ पे आप कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है इस कंपनी का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।